नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हाल ही में isro ने chandrayaan-3 को लॉन्च किया है। खुशी की बात यह है कि ये लॉन्च सक्सेसफुल रहा है। अब लॉन्च तो chandrayaan2 का भी सक्सेसफुल रहा था, लेकिन उसके लैंडिंग में कुछ टेक्निकल ग्लिच आए थे जिसकी वजह से वो जो प्रोग्राम था वो अनसक्सेसफुल हो गया था। मगर इस बार chandrayaan-3 के लिए पूरे कयास लगाए जा रहे हैं कि ये सक्सेसफुली मून पर लैंड होने वाला है। अगर ऐसा होता है तो भारत दुनिया का पहला ऐसा देश बनेगा जो मून के साउथ पोल पे अपना एक रोवर जो है उसे लॉन्च कराएगा। chandrayaan-3 की सक्सेस जितना हमारे देश के लिए गर्व करने की बात है, उतना ही हमारे एग्जामिनेशन के लिए इम्पोर्टेंट भी है। आने वाले समय में काफ़ी एग्जाम्स में आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलने वाले हैं, इसीलिए इस वीडियो में मैं आपके लिए chandrayaan-3 से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK Questions को लेकर आया हूं। इस लेक्चर में हम chandrayaan-3 के साथ साथ chandrayaan2 और 1 और इसके साथ साथ isro से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट GK Questions जो आपको जानना जरूरी है उन सबको कवर करने वाला हूं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, GK, geography, science और Environment and Ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए बिना टाइम बर्बाद किए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल है, chandrayaan-3 is the successor to which previous Indian lunar mission. तो पहले कौन सा वो लूनर मिशन था जिसका chandrayaan-3 सक्सेसर है? मतलब ऐसे ना प्रीडिसेसर होता है ना जो पहले होगा, सक्सेसर मतलब जो बाद में है। तो किस इंडिया के लूनर मिशन को chandrayaan-3 सक्सीड कर रहा है? तो इसका राइट आंसर है chandrayaan-2। तो chandrayaan-2 भी सक्सेसफुल था, उसकी लॉन्चिंग भी सक्सेसफुल थी, लेकिन कुछ टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से वो मून की सतह पर लैंड नहीं कर पाया था। लेकिन अभी chandrayaan-3 से ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि इसको इस प्रकार से बनाया गया है कि ये बड़ी ईजिली वहाँ पे लैंड कर जाएगा। तो ये किसका सक्सेसर है? ये chandrayaan-2 का सक्सेसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which celestial body is the primary target of chandrayaan-3। अब देखो ये तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने क्वेश्चन ऐसे डिज़ाइन किए हैं कि पहले हम ईजी कवर करेंगे फिर हम थोड़े टफ क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे। तो कौन सी ऐसी सेलेस्टियल बॉडी है जो प्राइमरी टारगेट है chandrayaan-3 का? तो सब जानते हैं मून। chandrayaan जो है यहाँ पे चांद है, चांद मतलब मून, तो chandrayaan से मून, तो मून जो है वो सेलेस्टियल बॉडी है जो प्राइमरी टारगेट है chandrayaan-3 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the launch vehicle for chandrayaan-3 is. निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा लॉन्च व्हीकल है जिसको यूज़ किया गया chandrayaan-3 को लॉन्च करने के लिए? तो इसका राइट आंसर है G S L V Mark 3। ये है G S L V Mark 3। G S L V Mark 3 की फुल फॉर्म है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो ये आपने ध्यान में रखना है, G S L V geosynchronous satellite launch vehicle. Next question है हमारे पास, what is the key objective of chandrayaan-3। अब इतना बड़ा मिशन है, इतना ज़्यादा पैसे लगे इसमें, हम देखेंगे कि कितना टोटल अमाउंट लगा है। तो इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं, हम क्या देखना चाहते हैं? Study the atmosphere of the moon, क्या हम एटमॉस्फेयर जो है मून का उसको स्टडी करना चाहते हैं? Establish a permanent human settlement on the moon, क्या इस chandrayaan-3 के माध्यम से हम मून पे परमानेंट ह्यूमन सेटलमेंट को इस्टेब्लिश करना चाहते हैं?
क्या हम एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल लाइफ के जो साइंस हैं उसे सर्च करना चाहते हैं कि क्या इस धरती के बाहर भी कोई ऐसी जगह है, कोई ऐसा क्षेत्र है, कोई प्लानट है जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है, क्या हम ये देखना चाहते हैं? या फिर conduct high resolution mapping of the lunar surface, कि जो लूनर सरफेस है, जो मून का सरफेस है, उसकी हम हाई रेजोल्यूशन मैपिंग कंडक्ट करना चाहते हैं। तो इसका राइट आंसर है option D, conduct high resolution mapping of the lunar surface. ये एक की ऑब्जेक्टिव है chandrayaan3 का कि हम लूनर सरफेस, जो मून का सरफेस है, उसकी हाई रेजोल्यूशन मैपिंग कंडक्ट करना चाहते हैं ताकि हम इसकी कंपोजिशन को और इसके जो फीचर्स हैं उसको स्टडी कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है chandrayaan3 mission aims to land on which region of the moon. तो मून का ऐसा कौन सा रीजन है जहां पे लैंड करना chandrayaan3 मिशन का एम है? तो इसका राइट आंसर है option D, lunar south pole. Moon का जो साउथ पोल है वहाँ पे इजीली लैंड करना ये एम है chandrayaan3 मिशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है chandrayaan3 mission will carry instruments to study what. तो देखिए निम्नलिखित में से क्या ऐसी चीज़ है जिसको स्टडी करने के लिए जो chandrayaan3 मिशन है उसमें काफ़ी इंस्ट्रूमेंट्स लगाए गए हैं। तो magnetic field of the moon, क्या मून की जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको स्टडी करने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स लगाए गए हैं, क्या मून की टोपोग्राफी को स्टडी करने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स लगाए गए हैं, या फिर मून की जो मिनरल कॉम्पोजिशन है उसे स्टडी करने के लिए ये जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं chandrayaan3 में ये लगाए गए हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव। ये जो इंस्ट्रूमेंट्स लगाए गए हैं chandrayaan3 में, ये मून की मैग्नेटिक फील्ड को भी स्टडी करेंगे, टोपोग्राफी को भी स्टडी करेंगे और मिनरल कॉम्पोजिशन को भी स्टडी करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है chandrayaan3 mission is expected to contribute to our understanding of what. ये जो chandrayaan3 मिशन है ये मून की ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी अंडरस्टैंडिंग में हमें कंट्रीब्यूट करेगा, मदद करेगा? क्या ये मून के ओरिजिन और इवोल्यूशन के अंडरस्टैंडिंग में मदद करेगा, मून में वाटर प्रेजेंस की अंडरस्टैंडिंग में मदद करेगा, या मून की जो जियोलॉजी है उसके अंडरस्टैंडिंग में यह मदद करेगा? तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी है। ये मून के ओरिजिन और इवोल्यूशन की अंडरस्टैंडिंग में मदद करेगा, मून में जो वाटर प्रेजेंस है उसकी अंडरस्टैंडिंग में मदद करेगा और जो मून की जियोलॉजी है उसकी अंडरस्टैंडिंग में भी यह मदद करने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है chandrayaan3 mission is being developed to demonstrate improved what. chandrayaan3 mission जो है ये किस चीज़ को डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए, बताने के लिए डेवलप किया गया है? लैंडिंग टेक्निक्स को, ऑर्बिटल मैनूवरिंग को या कम्युनिकेशन सिस्टम्स को? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। chandrayaan3 मिशन इसलिए बनाया गया है ताकि डेमोन्स्ट्रेट किया जा सके कि मून का जो साउथ पोल है वहाँ पर कैसे इजीली लैंडिंग की जा सकती है। अब देखो मून का जो साउथ पोल है ये क्यों इतना ज़रूरी है? क्योंकि ये मून का वो हिस्सा है जो बड़ा अननोन है। क्यों अननोन है? क्योंकि यहाँ पे रोशनी नहीं पड़ती है। अभी तक यहाँ पे कोई इतने ज़्यादा स्टडीज़ नहीं हुई हैं, तो इसलिए इसके बारे में बहुत चीज़ों का पता नहीं है। इसलिए ये chandrayaan3 मिशन जो है ये इसलिए डेवलप किया गया है ताकि डेमोन्स्ट्रेट किया जा सके कि भैया साउथ पोल में भी लैंडिंग की जा सकती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है लैंडिंग टेक्निक। नेक्स्ट क्वेश्चन है the estimate cost of chandrayaan3 is approximately what. तो निम्नलिखित में से वो कौन सा अमाउंट है जो एस्टिमेट कॉस्ट है chandrayaan3 की? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है 615 करोड़। अब देखो इससे ज़्यादा तो कॉस्ट कई हमारे बॉलीवुड की फिल्मों की होती है। तो बॉलीवुड की ऐसी कई फिल्में हैं जिनसे काफ़ी कम कॉस्ट पे chandrayaan3 जो है वो हमने बनाया है, isro ने बनाया है। इसलिए isro की हमें तारीफ़ करनी चाहिए इस चीज़ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है chandrayaan3 mission is expected to have a duration of कितने डेज। निम्नलिखित में से कितने दिन तक chandrayaan3 मिशन की जो, अ, ड्यूरेशन है वो एक्सपेक्टेड है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है, that is 14 days. Next question है the successful completion of the chandrayaan3 mission will make India. अगर ये chandrayaan3 मिशन जो है ये सक्सेसफुल हो जाता है, यानी इजीली मून के सरफेस पे लैंड कर जाता है, तो ये भारत को क्या बनाएगा? First country to land on the moon's south pole, second country to land on the moon, first country to conduct a soft landing on the moon, या फिर third country to reach the moon's orbit. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। अगर chandrayaan3 मिशन कम्प्लीटली सक्सेसफुल होता है तो ये भारत को पहला वो देश बनाएगा जो मून के ऊपर सॉफ्ट लैंडिंग कंडक्ट करेगा। तो ये हमारे लिए बड़े गर्व की बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which launcher is used for chandrayaan3। निम्नलिखित में से कौन सा वो लॉन्चर है जो chandrayaan3 के लिए यूज़ किया गया? तो इसका राइट आंसर LVM3 है। इसकी फुल फॉर्म है लॉन्च व्हीकल मार्क 3। तो ये लॉन्चर है जो यूज़ किया गया chandrayaan3 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does यान मीन इन chandrayaan. अब chandrayaan में चंद्र तो हो गया मून, और यान इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है ऑप्शन सी व्हीकल। तो chandrayaan में यान का मतलब क्या है? व्हीकल। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the primary objective of chandrayaan3। chandrayaan3 का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? मून के एटमॉस्फेयर को स्टडी करना, मून में ह्यूमन सेटलमेंट को परमानेंट एस्टैब्लिश करना, सॉफ्ट लैंडिंग करना लूनर सरफेस पे ताकि हम वहाँ पे साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन कर सकें, या फिर लूनर सरफेस से कुछ सैंपल्स को अर्थ में लेकर आना और यहाँ पे उसकी स्टडी करना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कि हम चाहते हैं कि लूनर सरफेस पे सॉफ्ट लैंडिंग कराई जाए ताकि हम वहाँ पे साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन जो हैं वो कंडक्ट करा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what improvements have been made to chandrayaan3 compare to its predecessor. अब मैंने आपको बताया कि chandrayaan3 का प्रीडिसेसर क्या है, chandrayaan2। chandrayaan2 जो है उसकी अच्छे से लॉन्चिंग हो गई थी लेकिन उसकी लैंडिंग अच्छे से नहीं हो पाई। तो अब यहाँ पे क्या इम्प्रूवमेंट्स की गई हैं कि जो गलतियाँ हमने chandrayaan2 में करी वो chandrayaan3 में ना हो और जो chandrayaan3 है वो काफ़ी ईजिली सक्सेसफुली वहाँ पे लैंड हो जाए। तो उसके लिए हमने क्या इम्प्रूवमेंट्स करी हैं? क्या हमने सोलर पैनल की एफिशिएंसी को इन्हेंस किया है, कम्युनिकेशन सिस्टम को अपग्रेड किया है, या लैंडर और रोवर के जो डिज़ाइन है उन्हें चेंज किया है, या फिर ये तीनों चीज़ें करी हैं। तो इसका राइट आंसर क्या? ऑप्शन डी, हमने सोलर पैनल की एफिशिएंसी इन्हेंस करी है, हमने कम्युनिकेशन सिस्टम को अपग्रेड किया है, क्योंकि यही एक बहुत बड़ा टेक्निकल ग्लिच था कि chandrayaan2 के केस में हम कम्युनिकेशन ही खो गए थे। और फिर हमने लैंडर और रोवर का जो डिज़ाइन है उसे भी चेंज किया है, उसके जो लेग्स हैं उनको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया है ताकि वो ईजीली लैंड कर सकें। और इस बार इन चीज़ों को इस प्रकार से बनाया है कि मान लो इनका एक कोई पुर्जा ख़राब हो भी जाता है तो भी ये लैंड कर जाएं। तो इस प्रकार से हमने ये इम्प्रूवमेंट्स इस बार हमारी isro ने chandrayaan-3 में करी हैं अपने प्रीडिसेसर chandrayaan2 के कंपैरिजन में। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, chandrayaan-3 mission rover is known as. chandrayaan-3 mission का जो रोवर है इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है ऑप्शन बी प्रज्ञान, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is missing in chandrayaan-3। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी चीज़ है जो chandrayaan2 में तो थी लेकिन 3 में नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, ऑर्बिटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the weight of chandrayaan-3। chandrayaan-3 का कितना वेट है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, 3900 केजी का है chandrayaan-3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the director of chandrayaan-3। chandrayaan-3 के डायरेक्टर कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ritukaridhal. ये हैं ritukaridhal. तो ये बताता है कि हमारे देश की जो महिलाएं हैं वो कहीं पर भी पीछे नहीं हैं, चाहे डॉक्टर इंजीनियर हों, चाहे साइंटिस्ट हों, चाहे isro हों, चाहे रॉकेट लॉन्चिंग हो, जो भी हो, महिलाएं कहीं पर भी पीछे नहीं हैं। इस chandrayaan-3 की जो डायरेक्टर है वो एक महिला है जिनके ऊपर हमें गर्व है, उनका नाम ritukaridhal है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको इनके बारे में याद रखना है कि इन्हें rocketwomenofindia भी कहा जाता है। तो आपसे सवाल पूछा जाएगा कि rocketwomenofindia किसे कहा जाता है, तो राइट आंसर ritukaridhal होगा। ये हैं ritukaridhal. नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who is the fourth country to successfully land a spacecraft on the moon? पूरी दुनिया में चौथा वो कौन सा देश है जिसने मून पे सक्सेसफुली स्पेसक्राफ्ट को लैंड किया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है। तो रशिया, यूएसए और चाइना पहले तीन हैं और चौथे नंबर पर हमारा भारत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, chandrayaan-3 लॉन्च्ड फ्रॉम। तो chandrayaan-3 जो है उसको कहाँ से लॉन्च किया गया? तो इसका right answer S D S C SHAR Sriharikota. तो एस डी एस सी की क्या फुल फॉर्म है? सतीश धवन space सेंटर श्रीहरिकोटा। यहाँ से chandrayaan-3 को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of isro? isro का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ध्यान रखिएगा isro का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलोर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास, when was isro formed? isro को कब बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, 15 अगस्त 1969 को isro को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the isro logo adopted? isro का जो लोगो है उसे कब अडॉप्ट किया गया? तो उसे 2002 में अडॉप्ट किया गया था। राइट आंसर ऑप्शन बी है। ये है isro का लोगो जिसको 2002 में अडॉप्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, when was the first rocket launched from India? Bharat से पहला रॉकेट कब लॉन्च किया गया था? तो इसका राइट आंसर 21 नवंबर 1963 है। 21 नवंबर 1963 को भारत का पहला रॉकेट लॉन्च किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was isro known before 1969? 1969 में इसका नाम रखा गया isro, लेकिन 1969 से पहले इसको किस नाम से पुकारा जाता था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, इनकोस्पार के नाम से पुकारा जाता था। इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है Indian National Committee for Space Research. तो ये आपने ध्यान रखना है। isro नाम पड़ा 1969 में, इससे पहले इसे बोला जाता था INCOSPAR, Indian National Committee for Space Research, ये आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, when was the Indian National Committee for Space Research INCOSPAR setup? हमने कहा कि isro 1969 में बना, इससे पहले isro को बोलते थे इनकोस्पार, तो इनकोस्पार जो था वो कब सेटअप किया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, इनकोस्पार को 1962 में सेटअप किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first chairman of the INCOSPAR? INCOSPAR के फर्स्ट चेयरमैन कौन थे? तो राइट आंसर ऑप्शन ए है vikramsarabhai. ये हैं vikramsarabhai जो कि इनकोस्पार के पहले चेयरमैन थे। vikramsarabhai जी का पूरा नाम था डॉक्टर विक्रम अम्बलाल साराभाई, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who establish the Indian National Committee for Space Research? निम्नलिखित में से वो कौन सा व्यक्ति है जिसने इनकोस्पार को इस्टेब्लिश किया था? तो यह हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी ने इस्टेब्लिश किया था। जवाहरलाल नेहरू जी से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK Questions को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर पर्सनैलिटी क्वेश्चंस नाम की एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आपको जवाहरलाल नेहरू जी से रिलेटेड, मेजर ध्यानचंद जी से रिलेटेड, इवन महात्मा गांधी जी से रिलेटेड मैंने कम से कम 100 से ज़्यादा क्वेश्चंस को कवर किया है जो आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। महात्मा गांधी हर एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, इनसे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। अगर आपने मेरी वो वीडियो देख ली तो शायद ही एग्जामिनेशन में कोई ऐसा सवाल होगा रिलेटेड टू महात्मा गांधी जी जो आप गलत करेंगे, तो इसलिए उस वीडियो को जरूर देखिएगा। इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए पर्सनैलिटी क्वेश्चंस, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। तो इनकोस्पार को किसने एस्टैब्लिश किया था? जवाहरलाल नेहरू जी ने एस्टैब्लिश किया था। इनकोस्पार जो है इसको डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर एस्टैब्लिश किया गया था 1962 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the father of the Indian space programme? Indian space programme के फादर किन्हें कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है डॉक्टर विक्रम अम्बलाल साराभाई। डॉक्टर vikramsarabhai को इंडियन space प्रोग्राम का फादर कहा जाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपने ध्यान में रखना है कि who is known as the father of the Indian space programme, doctor vikramsarabhai. Next question है, when was chandrayaan 1 launched? देखिए chandrayaan-3 जो है ये chandrayaan-1 और chandrayaan-2 की जो सक्सेस है उसी को देखते हुए chandrayaan-3 को लॉन्च किया है। तो chandrayaan-1 को कब लॉन्च किया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है 22 अक्टूबर 2008। 22 अक्टूबर 2008 को chandrayaan1 को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which department is responsible for the administration of isro. अब isro एक ऑर्गेनाइजेशन है, space की एक्सप्लोरेशन पे काम करती है, लेकिन किसी न किसी मिनिस्ट्री के अंडर कोई ना कोई डिपार्टमेंट आता होगा, उस डिपार्टमेंट के अंदर isro काम करता होगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, departmentofspace. तो अभी isro जो है उसकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है ये वो किसके अंडर आता है, बेसिकली कौन isro को ऑन करता है, departmentofspace. यह आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was the departmentofspace established. अब isro किसके अंडर आता है, departmentofspace के अंडर। तो departmentofspace को कब बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, 1972। 1972 को departmentofspace को बनाया गया था, तो ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, when was chandrayaan2 launched. हमने देख लिया chandrayaan1 कब लॉन्च हुआ और chandrayaan-3 तो बस अभी अभी लॉन्च हुआ, ये आप सारे जानते ही हैं। chandrayaan2 कब लॉन्च हुआ था? तो ये 2019 में लॉन्च हुआ था। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है, 22 जुलाई 2019 को chandrayaan2 लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the first satellite build by India. पहला सैटेलाइट जो भारत के द्वारा बनाया गया था वो कौन था? ऑप्शन बी आर्यभट्टा। आर्यभट्टा पहला सैटेलाइट था जो भारत के द्वारा बनाया गया था, ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, where was the first Indian satellite Aryabhata launched. पहला इंडियन सैटेलाइट जो हमने बिल्ड किया भारतीयों ने क्या था? आर्यभट्टा। लेकिन इसको भारत से लॉन्च नहीं किया गया था, तो इसको कहाँ से लॉन्च किया गया था? इसको सोवियत यूनियन से लॉन्च किया गया था, जिसे अभी रशिया बोलते हैं। तो बेसिकली यूएसएसआर या सोवियत यूनियन जो है ये काफ़ी कंट्रीज़ का ग्रुप था। 1992 में आके इसका विघटन हो गया और बहुत से देश अलग-अलग चले गए, जैसे कि रशिया अलग हो गया, यूक्रेन अलग हो गया और बाकी छोटे-छोटे और भी काफ़ी देश हैं जो यूएसएसआर से यानी सोवियत यूनियन से अलग हुए। तो सोवियत यूनियन से रिलेटेड मैंने सारे इंपॉर्टेंट GK Questions को कवर किया है। वहाँ पर आपको सोवियत यूनियन कैसे बनी, उसका विघटन कैसे हुआ और कौन-कौन से देश उससे अलग हुए, ये सारे फैक्ट्स आपको उस वीडियो में मिल जाएंगे। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए GK Questions, वहाँ पर आपको सोवियत यूनियन से रिलेटेड जितने भी GK Questions हैं वो मिल जाएंगे। अभी क्योंकि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चला है और यह भी चला ही हुआ है, ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है, तो रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर के क्या कारण है उसको भी मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, तो आप उसको भी चाहें तो देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन क्योंकि रशिया और यूक्रेन का वॉर चला है तो सोवियत यूनियन काफ़ी खबरों में है, इसलिए सोवियत यूनियन वाली वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप उसको देखें ताकि आपका कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन गलत ना हो। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे GK Questions वाली प्लेलिस्ट में आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोबारा इस क्वेश्चन पे आते हैं कि पहला इंडियन सैटेलाइट जो था आर्यभट्टा वो कहाँ से लॉन्च हुआ था? सोवियत यूनियन से लॉन्च हुआ था। और कब लॉन्च हुआ था? 19 अप्रैल 1975। 19 अप्रैल 1975 को सोवियत यूनियन में भारत का पहला सैटेलाइट आर्यभट्टा लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which satellite made India the first nation on its maiden attempt to Mars. कौन सा वो सैटेलाइट है जिसने भारत को पहला देश बनाया मार्स के ऊपर अपना मेडन अटेम्प्ट करने वाला? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी मंगलयान। ये जो मंगलयान था इसको कई बार मंगलयान वन भी बोल देते हैं, तो ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is known as the missile man of India. अब देखो missile man of India, people's president, ये तो कौन ही नहीं जानता होगा। जिस दिन इनकी मृत्यु हुई थी उस दिन इस देश के लोग तो रोए रोए थे, इस देश की आत्मा तक रोई होगी। ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं। People's president respected late mister A P J Abdul Kalam. A P J Abdul Kalam है जिनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया बोला जाता है। अब यहाँ सवाल है कि ए पी जे अब्दुल कलाम में ए पी जे क्या है, तो इनका पूरा नाम है अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, यह आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा मिसाइल है जो ए पी जे अब्दुल कलाम जी की गाइडेंस में डेवलप किया गया था? Which missile was developed under A P J Abdul Kalam's guidance? तो इसका राइट आंसर है Prithvi, option C is the right answer. अब देखो जो ए पी जे अब्दुल कलाम थे वो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, लेकिन वो पीपल्स प्रेसिडेंट भी रहे। अपनी लाइफ में वो इतने ज़्यादा सक्सेसफुल बने, लेकिन उसके बावजूद भी वो ग्राउंडेड रहे, ग्राउंडेड रहे, राइट। वो बहुत ही ज़्यादा हम्बल थे और उनका सिर्फ एक ही मिशन था कि इस देश का जो यंगस्टर है वो पढ़ाई करे, मेहनत करे और अपने देश को, भारत को तरक्की की तरफ लेके जाए। तो आपने ऐसे ध्यान रखना है कि ए पी जे अब्दुल कलाम जो थे वो बड़े ग्राउंडेड थे, पृथ्वी से जुड़े हुए थे, मतलब धरती से जुड़े हुए थे। तो इसलिए कौन सी वो मिसाइल है जो ए पी जे अब्दुल कलाम जी की गाइडेंस में डेवलप हुई थी? Prithvi, option C is the right answer. Next question है, what is the name of first successful nuclear bomb test by India on 18 May 1974? 18 मई 1974 को जो भारत ने पहला सक्सेसफुल न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया था उसका क्या नाम था? तो उसका नाम था option B smiling Buddha. Smile करते करते ही हमने पाकिस्तान और चाइना को कंपटीशन दे दिया था जब हमने पहला न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया, जो सक्सेसफुल न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट था। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option B smiling Buddha. Next question है, where is vikramsarabhai space centre situated? vikramsarabhai space centre कहाँ पे सिचुएटेड है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, तिरुवनंतपुरम में सिचुएटेड है। तो ध्यान रखना है vikramsarabhai स्पेस सेंटर कहाँ पर है? तिरुवनंतपुरम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which series of Indian satellites are decommission? तो पहले इनको कमीशन किया गया था लेकिन अभी ये डीकमीशन हो चुके हैं। तो ऐसे कौन सी सीरीज है इंडियन सैटेलाइट्स की? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, ए एस एल वी। इसकी फुल फॉर्म है ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स। तो ये अभी वो सीरीज है इंडियन सैटेलाइट्स की जो डीकमीशन की जा चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which satellite is used by Doordarshan for providing television services all over India? Doordarshan की टेलीविज़न सर्विसेज आती हैं पूरे भारत में। दूरदर्शन आपने भी हो सकता है देखा होगा। तो दूरदर्शन कौन सा सैटेलाइट का यूज़ करता है पूरे भारत में अपनी टेलीविज़न सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, इनसेट का यूज़ करता है दूरदर्शन अपनी टेलीविज़न सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए पूरे के पूरे भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian spacecraft will send astronauts into space? Bharat का वो कौन सा स्पेसक्राफ्ट है जो space में एस्ट्रोनॉट्स को भेजेगा? तो इसका राइट आंसर है Gaganyaan, option C is the right answer. Gaganyaan वो स्पेसक्राफ्ट है भारत का जो एस्ट्रोनॉट्स को सेंड करेगा space में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the project director of Chandrayaan 1? हमने chandrayaan-3 का तो देख लिया, rocketwomenofindia. Chandrayaan-1 के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन थे? तो इसका राइट आंसर है एम अन्नादुरई, ऑप्शन डी। ये हैं एम अन्नादुरई जो कि chandrayaan-1 के प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where are Indian satellites manufactured? Bharat के जो सैटेलाइट हैं वो कहाँ पे मैन्युफैक्चर किए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है ISAC, isro satellite centre, I S A C. isro satellite centre में भारत के जो सैटेलाइट्स हैं वो मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। और ये isro सैटेलाइट सेंटर है कहाँ पे? ये है बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the only Indian island where isro has set up a space centre? Bharat का इकलौता वो आइलैंड जहां पर isro ने अपना एक space सेंटर सेटअप किया है, तो इसका राइट आंसर है option C Port Blair. Bharat का इकलौता ऐसा आइलैंड है जहां पे isro ने अपना space सेंटर सेटअप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the first launch vehicle of India? Bharat का पहला लॉन्च व्हीकल कौन सा था? तो इसका राइट आंसर है option B S L V three. इसकी फुल फॉर्म है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल 3। तो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल 3 एस एल वी भारत का पहला लॉन्च व्हीकल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chandrayaan-1 was operational for how many days? Chandrayaan-1 निम्नलिखित में से कितने दिनों तक ऑपरेशनल रहा था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है chandrayaan-1 312 दिनों तक ऑपरेशनल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the temperature of the moon at night? रात में मून का कितना टेम्परेचर पहुंच जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है minus one seventy three degree Celsius तक का टेम्परेचर होता है मून में रात को। अब देखो ये जो टेम्परेचर होता है ये वेरी करता है minus one seventy three degree Celsius to minus one eighty degree Celsius तक। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है minus one seventy three degree Celsius. Next question है, which is the heaviest satellite build by India? Bharat के द्वारा अभी तक सबसे हैवीएस्ट सैटेलाइट कौन सा बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है option C G sat eleven. G sat eleven वो सैटेलाइट है जो अभी तक भारत के द्वारा बनाया गया सबसे हैवीएस्ट सैटेलाइट है। और ये कितना हैवी है? इसका वेट है 5854 केजी। और भारत के हैवीएस्ट सैटेलाइट को लॉन्च किया गया था 4 दिसंबर 2018 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year Mangalyaan 2 will be launched by ISRO? ISRO के द्वारा मंगलयान 2 जो है वो कौन से ईयर में लॉन्च किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 2024 में मंगलयान 2 को isro के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which spacecraft is developed by ISRO to study the sun? सूर्य की स्टडी करने के लिए isro के द्वारा कौन सा स्पेसक्राफ्ट डेवलप किया गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है आदित्य एल वन। तो इसको याद रखना आसान है क्योंकि आदित्य का मतलब भी सूर्य ही होता है, सूर्य का ही एक अलग नाम है आदित्य। तो कौन सा स्पेसक्राफ्ट है जिसको isro ने बनाया है सूर्य को स्टडी करने के लिए, सन को स्टडी करने के लिए? Aditya L one. Next question है, which spacecraft is developed by ISRO for a mission to Venus? Venus को स्टडी करने के लिए, वीनस के लिए जो हमारे isro का मिशन है उसके लिए कौन सा स्पेसक्राफ्ट isro ने डेवलप किया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है शुक्रयान। शुक्रयान वन वो स्पेसक्राफ्ट है जो isro ने डेवलप किया है अपना जो वीनस के लिए मिशन है उसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which satellite is used by the Indian military as a communication satellite. Indian military के द्वारा निम्नलिखित में से वो कौन सा सैटेलाइट है जिसे as a communication satellite use किया जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, G sat seven A. G sat seven A ये वो सैटेलाइट है जिसको इंडियन मिलिट्री के द्वारा यूज़ किया जाता है as a communication satellite. Next question है, when was the first P S L V यानी polar satellite launch vehicle launched. P S L V को सबसे पहले कब लॉन्च किया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है 1993 में। तो 1993 में सबसे पहले पी एस एल वी को लॉन्च किया गया था और जो पी एस एल वी सबसे पहले 1993 में लॉन्च हुआ था उसका नाम था P S L V D one, जिसे लॉन्च किया गया था। लेकिन ये जो लॉन्च मिशन था ये अनसक्सेसफुल था और ये अनसक्सेसफुल लॉन्च मिशन कब हुआ था? सितंबर 20 1993 में। तो ये 1993 में सबसे पहले पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को लॉन्च किया गया था, लेकिन ये मिशन अनसक्सेसफुल रहा था। क्या नाम था? P S L V D one. Next question है, who was the first Indian to go to space. वो कौन सा पहला भारतीय है जो space में गया था? तो ये आप में से सारे लोग जानते होंगे, इनका नाम है मिस्टर राकेश शर्मा। ये हैं राकेश शर्मा, पहला वो भारतीय जो space में गए थे। तो ये थे दोस्तों chandrayaan3, 1, 2 और isro से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK Questions जो आपके एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी हैं। इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। GK currentaffairs के ऐसी वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching.